Hello friends, welcome to my YouTube channel. और कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। और आज हम बनाएंगे गाजर की इस टेस्टी मिठाई को। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी और बनाने में भी बहुत आसान है फ्रेंड्स, बहुत जल्दी बन करके तैयार होती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है 300 ग्राम के करीब गाजर और इसे अच्छी तरह से धुल करके हमने साफ़ कर लिया है। अब इसको हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे और कट करने के बाद इसको हम पीस लेंगे। इस मिठाई को बनाने में जो जो चीज़ें लगेंगी वो यहाँ पर है। 250 ग्राम हमने लिया है चीनी और इसकी हम चाशनी तैयार करेंगे। साथ में है सूजी 200 ग्राम और इसी के साथ यहाँ पर हमने लिया है नारियल का बुरादा, ये 2 से 3 चम्मच है और ये लच्छे वाला नारियल है, आप चाहे तो बुरादे का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में है कटा हुआ बादाम और 1 चम्मच chironji, साथ में है आधा चम्मच इलायची पाउडर। इसी के साथ हम दूध का भी इस्तेमाल करेंगे, तो जितनी सूजी है उतना ही दूध का इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि गाजरों को हमने इस तरह से कट कर लिया है और अब इसको मिक्सर जार में डाल करके अच्छी तरह से फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। इस बात का ध्यान रखें फ्रेंड्स कि गाजर थोड़े हार्ड होते हैं तो अच्छी तरह से पेस्ट नहीं बन पाता है, कुछ टुकड़े खड़े रह जाते हैं। तो इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा दूध या थोड़ा सा पानी डाल करके पीस लेंगे, जिससे ये स्मूथ पेस्ट तैयार हो जाएगा। तो चलिए इसे पीस लेते हैं। अब यहाँ पर एक भगोने में हमने आधा लीटर पानी डाल दिया है और अब जो चीनी हमने 250 ग्राम के करीब ली थी वो डाल देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मीठा आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ करें, कम मीठा खाना हो तो कम डालें और अधिक मीठा पसंद हो तो पूरा का पूरा 250 ग्राम आप चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब इसी के साथ हम डाल देंगे इसमें कुछ इलायची पाउडर और इलायची को कूट करके हमने इस तरह से डाल दिया है और थोड़ा सा इसमें पाउडर हम डाल देंगे। पाउडर को अलग कूट लिया था और छिलके भी हमने इसमें डाल दिए हैं और फ्लेवर इससे बहुत ही अच्छा आता है। अब इसको मिक्स करेंगे और इसकी अच्छी सी चाशनी तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जब तक हमारी चाशनी तैयार होती है तब तक चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब यहाँ पर एक प्लेट हमने ले लिया है और इसमें डालेंगे जो नारियल का बुरादा हमने लिया था वो, और इसी के साथ इसमें हम मिक्स करेंगे मिल्क पाउडर। तो मिल्क पाउडर यहाँ पर 3 से 4 चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब इसी के साथ हम यहाँ पर मिलाएंगे चौथाई चम्मच इलायची पाउडर, साथ में ही 1 से 1.5 चम्मच चीनी। तो यहाँ पर दूध का इस्तेमाल हम करेंगे, जितनी आवश्यकता होगी उतनी ही इसको डो के फॉर्म में हमें बनाना है, तो उतना ही दूध डालेंगे कि ये एक डो तैयार हो जाए, ज़्यादा गीला पेस्ट नहीं करना है। अब इसे हाथों की सहायता से अच्छे से मिक्स करके एक डो बना लेंगे।
अब जो हमने chironji ली थी उसे भी इसके अंदर मिक्स कर देंगे और अच्छी तरह से इसको गूंद लेंगे। तो ये हमारा डो बन करके तैयार हो गया है। अब इसकी हम छोटी-छोटी सी गोलियाँ बनाएंगे। बहुत छोटी-छोटी सी बनानी है, बिल्कुल इस तरह से। और जितनी इसकी बन जाए आप उतनी बना लें। तो ये देखिए कुछ इस तरह से बन करके तैयार हो गई है। तो इसी तरह से हम सभी की गोलियां बना लेंगे। अब इधर हम चाशनी को देख लेते हैं। तो चाशनी भी हमारी रेडी हो चुकी है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब यहाँ पर एक पैन में डालेंगे एक चम्मच घी। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक चम्मच के करीब डालना है। और अब इसे मेल्ट होने देते हैं। घी हमारा अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है। अब जो हमने गाजर का पेस्ट तैयार किया था ना, तो इसके अंदर डालेंगे। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छी तरह से ये पिस गया है। तो अब हम इसे डाल देते हैं घी के अंदर, यानी पैन के अंदर डाल देते हैं। अब इसे मिक्स करते हुए हम दो से तीन मिनट कुक करेंगे। बस दो से तीन मिनट कुक करना है, बहुत ज़्यादा नहीं कुक करना है। अब गाजर को यहाँ पर दो से तीन मिनट भुनते हुए हो चुका है। अब इसमें मिलाएंगे दूध। तो फ्रेंड्स, दूध हमें उतना ही लेना है, जिस कटोरी से हमने सूजी ली है उसी कटोरी से हम दूध लेंगे एक कटोरी। तो इसमें मिला देते हैं एक कटोरी दूध और फिर से इसे हम उबाल आने तक कुक करेंगे। जब तक कि इसके अंदर उबाल ना आ जाए तब तक इसको हमें कुक करना है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना अच्छी तरह से उबाल आ चुका है। अब इसी स्टेज पे हम मिलाएंगे सूजी और इसको इसके अंदर मिला देते हैं। और इसे हमें तब तक चलाना है जब तक कि ये डो के फॉर्म में ना आ जाए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर दूध या पानी की कमी नहीं लगेगी क्योंकि गाजर भी हमारा गीला था और एक कटोरी हमने दूध भी डाला है। तो यदि आपको कहीं से भी लगे कि ये थोड़ा सूखा सूखा सा है तो इसमें आप थोड़ा सा दूध और ऐड कर सकते हैं। और इसे एकदम डो के फॉर्म में ही हमें पका करके ले आना है। जब तक कि ये डो के फॉर्म में ना आ जाए तब तक हमें इसे पकाते ही रहना है। तो ये देखिए अच्छी तरह से हमने इसको मिला लिया है और इसको चलाते हुए ही हमें पकाना है। और हाँ फ्रेंड्स, यदि आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। और आप देख सकते हैं कि ये डो के फॉर्म में आना शुरू हो गया है और इसे पकाते हुए हमें लगभग दो से तीन मिनट ही हुए हैं और ये तैयार हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेते हैं एक थाली में और निकाल करके इसको हम ठंडा करेंगे।
और इसे हमें पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है, बस इतना ही ठंडा करना है कि हमारा हाथ इसे टच कर सके। तो यहाँ पर ये जो डो है ठंडा हो चुका है और आप देख सकते हैं कि हम इसे अच्छे से टच कर पा रहे हैं। तो जो बॉल्स हमने बना करके रखे थे ना मिल्क मिल्क पाउडर के, अब इसको इसके अंदर हम फील करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन हम लेंगे इस डो का और इसमें जो बॉल्स हमने बनाए हैं इस तरह से कटोरी जैसे बना करके इसके अंदर फील कर देंगे। ये टूटता है फ्रेंड्स, लेकिन जब इसको हम फ्राई करेंगे तो बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे, इस तरह से ये टूटेगा। और यदि आपको डर हो तो थोड़ा सा हाथों की सहायता से इस डो को अच्छी तरह से मसल लें तो ये एक बराबर हो जाएगा। बस इसी तरह से हमें पेड़े तैयार करने हैं इसके। और हाँ फ्रेंड्स, यदि मिल्क पाउडर के बाल्स कम पड़ जाते हैं तो आप इसे नॉर्मली पेड़े जैसा शेप दे करके भी फ्राई कर सकते हैं। आप इसी तरह से बनाइए, बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। कोई ज़रूरी नहीं कि आप इसके अंदर फिल करके ही बनाएं। और ये बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे फ्रेंड्स, आपको डर होगा बट आपको मैं दिखाती हूँ कि बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। तो इसी तरह से हम सारे पेड़े बना करके तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पर एक पैन में हमने तेल गरम होने रख दिया था, तो जो पेड़े हमने बना करके रखे हैं आराम आराम से इनके अंदर डालते जाएंगे। और हाँ फ्रेंड्स, आप इसे फ्राई करें तो रिफाइंड या फिर घी में फ्राई करें, सरसों के तेल का इस्तेमाल ना करें। और गैस का फ्लेम जो है हाई रखें, स्लो फ्लेम पे बिल्कुल भी ना फ्राई करें, नहीं तो इसके अंदर तेल एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो इसे इसी तरह से कुक होने दें एक साइड में, फिर दोबारा हम इसको पलट देंगे। और हाँ फ्रेंड्स, हो सके तो आप इसे पैन में ही फ्राई करें। यदि कढ़ाई में आप फ्राई करेंगे तो वो ये आपस में चिपकना शुरू हो जाते हैं, फिर टूटने का डर रहता है। तो इस तरह से यदि दूर दूर रहेगा तो आराम से इसको फ्राई करते बनता है। अब साइड से हम तेल को ऊपर नीचे करते हुए इसके ऊपरी सतह को भी थोड़ा सा कुक कर लेंगे और फिर इसके बाद एक एक करके हम पलट देंगे। इस तरह से आराम आराम से पलट देंगे। तो ये शुरुआत में सॉफ्ट रहता है, इसलिए टूटने का डर रहता है, बट जैसे जैसे ये फ्राई होता है फ्रेंड्स तो बिल्कुल भी नहीं टूटेगा और बहुत ही टेस्टी मिठाई इसकी बन करके तैयार होती है। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरह से नीचे से फ्राई हो चुका था। अब दूसरी साइड भी हम फ्राई कर लेंगे। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स कि कितनी अच्छी तरह से ये जो पेड़े हैं अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं। अब हम इसको निकाल लेते हैं और निकालने के बाद चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब इन गर्मा गर्म पेड़ों को डाल देंगे हम चाशनी के अंदर। और हाँ फ्रेंड्स, ध्यान रहे कि चाशनी भी गर्म हो और ये जो गर्म पेड़े हैं डाल दीजिए, बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब करेगी इस चाशनी को और बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। तो सभी को हम इसके अंदर डाल देंगे।
और इसे चम्मच की सहायता से ऊपर नीचे कर लेंगे ताकि चाशनी जो है अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए और इसे आधा घंटा के लिए हम ढक करके रख देंगे। अब यहाँ पर आधे घंटे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि ये कितनी अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर लिया है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये कितनी अच्छी तरह से बन कर के रेडी हो चुका है और ये खाने के लिए भी पूरी तरह से रेडी है। तो फ्रेंड्स, आप भी बनाइए और खाइए, बहुत ही इजी बन जाता है, बहुत ही tasty लगता है और ये किसी भी मिठाई से कम नहीं है। फ्रेंड्स, आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये कितना रसीला है और इसने चाशनी कितनी अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर रखा है। तो फ्रेंड्स, ज़रूर आप ट्राई कीजिए। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें फ्रेंड्स, ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.